Hi guys, I hope you are doing great. मैं रुपेश कुमार मिश्रा अपने YouTube channel brainstorm Ed पर आपका स्वागत करता हूं। देखिए, इस वीडियो में जो हम लोग बात करने वाले हैं, आप लोगों का कमेंट आया था कि पार्ट थ्री एग्जामिनेशन 2024 जो आप लोग 18 तारीख से होने वाला है, उसके लिए पेपर जो होता है, एक पेपर वो कितने Marks का होता है, आपने कमेंट में पूछा था। इस पर वीडियो बनाने के लिए 75 या 100 कितने Marks का होगा आपका थ्योरी का पेपर जो एग्जामिनेशन आपका होगा। उसके बाद ये है कि Paper 8 Exam किसका किसका होगा। अभी भी इस टॉपिक को लेके बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन है। और तीसरा पॉइंट मैं डिस्कस करूंगा आज के वीडियो में कि OMR sheet कैसे भरना है, ध्यान से क्या क्या चीज आपको यहां पर ध्यान रखना पड़ेगा while filling OMR card, OMR sheet. तो ये तीन टॉपिक पर मैं डिटेल में आज चर्चा करने वाला हूं। आपको वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक देखना है। आपने पूछा था सिर्फ कि 75 या 100 कितने Marks का होता है, क्लैरिफिकेशन इसका, लेकिन मैंने सोचा कि जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो तीनों पॉइंट को यहां पे क्लियर करूंगा इस वीडियो में। तो यही सब टॉपिक मैं आज की वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। 18 तारीख से आप लोगों का पार्ट थ्री का एग्जामिनेशन का स्केड्यूल यूनिवर्सिटी के द्वारा जारी कर दिया गया है। एडमिट कार्ड भी आप लोगों का कल जारी हो गया। जैसे मैंने इससे पहले वाले वीडियो में आपको बताया था कि 13 तारीख को एडमिट कार्ड आएगा या फिर 15 से पहले, तो आपका कल ही एडमिट कार्ड जारी हो गया। आपको उसको वेरिफिकेशन करवा लेना है जाके कॉलेज से। चलिए, ये सब तो बात होते रहेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो भी चैनल पे नए आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में बगल में बेल आइकॉन है उसे भी प्रेस करके रखिए, आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन और अपडेट पहले मिलेगा। चैनल से जुड़ने से आपको ये फायदा होगा कि जो भी कंटेंट इस पे अपलोड होता है, चाहे वो जीके जीएस का हो या फिर मान लो आपके ऑनर्स पेपर का हो, उसका अपडेट आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। तो आपका एक सब्सक्रिप्शन आपको अपडेट से पूरी तरह से रूबरू करवा देगा। जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा, ऑब्वियस सी बात है आप तक पहुंच जाएगा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं टॉपिक पर, ज़्यादा बात नहीं करेंगे। पार्ट थ्री एग्जामिनेशन 2024 का जो डेट है वो है 18 ऑफ मार्च 2024। इस टॉपिक को जो हम डिस्कस करेंगे कि एक पेपर कितने Marks का होता है, 75 या 100। तो देखो मैं आपको बता देता हूं, जैसे साइंस स्ट्रीम के जितने भी स्टूडेंट हैं, जैसे मान लीजिए जूलॉजी, बॉटनी जिनका होगा, केमिस्ट्री होगा, फिजिक्स होगा, आप ध्यान करो, आप पीछे थोड़ा जाओ, रिकैप करो कि 75 नंबर का आपका, 75 का आपका पार्ट वन और पार्ट टू में आपका ऑनर्स का एग्जाम हुआ था, पार्ट वन एंड पार्ट टू में। मैं सबके लिए बात नहीं कर रहा हूं, वहीं history, geography, history, polity, political science, economics, Hindi, English, mathematics, इन सभी का 100-100 Marks का हुआ था। मतलब 90 Marks का मैथमेटिक्स वालों का होता है और 20 का वाइवा हुआ था। उसका बात मैं नहीं कर रहा हूँ। साइंस में स्ट्रीम जैसे कि मान लो जूलॉजी, बॉटनी और फिजिक्स, केमिस्ट्री का बात मैं कर रहा हूँ। ज्योग्राफी में भी 75 मार्क का आपका थ्योरेटिकल पेपर हुआ था और 25-25 का प्रैक्टिकल, मतलब 50 का प्रैक्टिकल, 200 का आपका ऑनर्स पेपर हुआ था। ये बात आपको याद रखना है। 200 का क्या हुआ था आपका ऑनर्स पेपर दोनों साल, तो दो साल मिला के आप चार चार सौ Marks का परीक्षा आप दे चुके हो। अभी थर्ड ईयर में क्या होता है कि एक पेपर आपका 75 का नहीं होकर 100 का हो जाएगा, 25 इसमें बढ़ जाएगा। तो एक पेपर आपको कितने Marks का देना है? 100 का। चाहे आपका मान लो फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, जूलॉजी है, बोटनी है, हिस्ट्री है, हिंदी है, फिजिक्स, जो भी सब्जेक्ट है, टोटल 100 Marks का होगा। लेकिन इसमें शर्त क्या है कि आपका जो आठवां पेपर को लेकर कंफ्यूजन, आगे मैं बात करूंगा, ये पहले आप समझ लो कि 100 Marks का आपका एक पेपर होने वाला है हर एक ऑनर्स वाले का। Sociology, history, polity, psychology, mathematics, accountancy, English, Hindi, Maithili, Urdu, physics, chemistry, botany, zoology, सभी का एक पेपर 100 Marks का होगा, ना कि 75 का। ये फाइनल ईयर है, इसमें आपका टोटल 400 का ऑनर्स पेपर होता है। टोटल अगर मिला के देखा जाए तो तीनों साल मिला के 800 का परीक्षा होता है आपका, ठीक है। तो एक पेपर आपका कितने Marks का होगा सभी लोग समझ गए, 100 का, ना कि 75 का, सभी का 100 का होगा, किसी के मन में कोई भी शंका नहीं रहना चाहिए। दूसरा पॉइंट है यहां पर कि Paper 8 Exam किसका किसका होगा। Little bit confusion about this particular question in everyone mind, सभी के दिमाग में यह प्रश्न आता होगा कि आठवां पेपर मान लो आपके स्केड्यूल में लिखा हुआ है, चलो आप देखते हो कि ग्रुप ग्रुप ए में मान लो आपका कोई सब्जेक्ट है, जैसे ग्रुप ए में है केमिस्ट्री, तो केमिस्ट्री जैसे आपके स्केड्यूल में देखोगे कि ग्रुप ए में केमिस्ट्री के अलावा हो सकता है कि हिस्ट्री भी हो, और आपका रूटीन में दिया हुआ रहेगा कि मान लो 27 तारीख को मार्च में आठवां पेपर का एग्जाम है, तो आप सोचोगे कि ग्रुप ए का लिखा हुआ रहेगा तो केमिस्ट्री आपका भी आठवां होगा। नहीं, ये केमिस्ट्री हिस्ट्री वालों के लिए है, मतलब ये आठवां पेपर हिस्ट्री वालों के लिए है। तो केमिस्ट्री आपका हो गया, उसके बाद फिजिक्स, बोटनी, जूलॉजी, ज्योग्राफी, देखो ये सब सब्जेक्ट मैं बता रहा हूं, home science etcetera, it comes under practical part. मतलब क्या हुआ, इसका कहने का मतलब ये है प्रैक्टिकल पार्ट कि इसमें जो आपका ऑनर्स पेपर का एग्जाम जो होगा वो होगा तीन पेपर, paper 5, paper 6, paper 7, 100 100 Marks का तीन। अब बचा 100 Marks का, तो 100 Marks का आपका प्रैक्टिकल होगा। अभी मैंने आपको बताया था कि पार्ट 1 एंड पार्ट 2 में आपका ये फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह में कितना का प्रैक्टिकल हुआ था, तो 50 का। तो अब ये 50 क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा, डबल हो गया। तो आठवां पेपर जो है आपका क्या होगा, इन सभी सब्जेक्ट्स वालों का आपका प्रैक्टिकल होगा, उसका एग्जाम आपको दे के देने नहीं जाना है। अब वो प्रैक्टिकल कब होगा, एग्जाम खत्म होने के 15-20 दिन के बाद, वो बाद की बात है। लेकिन अभी आपको आठवां पेपर का एग्जाम देने नहीं जाना, ये जिनका जिनका ये सब्जेक्ट होगा ऑनर्स पेपर में। उसके बाद थ्योरेटिकल पेपर जैसे मान लीजिए सोशियोलॉजी है, हिस्ट्री है, पॉलिटी हो गया, साइकोलॉजी हो गया, ये mathematics, accountancy, English, Hindi, Maithili, Urdu, economics, ETC, इन सभी को 4 पेपर ऑनर्स का एग्जाम देना है। अभी मैंने बताया कि 3 पेपर देना पड़ेगा फिजिक्स केमिस्ट्री वालों को और 100 का प्रैक्टिकल, इनको आठवां पेपर भी एग्जाम देना पड़ेगा। तो 100 प्लस 100 प्लस 100 प्लस 100 इक्वल टू 400, और इससे पहले 400 का दो पार्ट मिला के हो चुका है, पार्ट 1 और पार्ट 2, तो टोटल आपका कितना हो गया 800।
इसीलिए जो है सो फाइनली क्या होता है, एक percent is equal to eight marks, एक percent is equal to eight marks. First year और सेकेंड ईयर में एक percent is equal to two marks, ठीक है। और थर्ड पूरा मिला के अगर देखा जाए तो एक percent equal to eight marks. It means अगर किसी छात्र को सपोज यहां पे मैं पहले इरेज कर लूं कि 480 मार्क्स आ रहा है तो 8 से डिवाइड करेंगे, it means उसने ओवरऑल 60% रिजल्ट गेन किया, जो 60% पे क्या होता है, फर्स्ट क्लास होता है। याद रखेंगे कि ग्रेजुएशन में डिवीजन नहीं होता है। क्या याद रखना है कि ग्रेजुएशन में डिवीजन नहीं होता है, इसमें फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और उसके बाद तीसरा फेल होता है, थर्ड क्लास भी नहीं होता है। तो 480 पे आपका फर्स्ट क्लास होता है। किनका किनका Paper 8 होगा अभी आप समझ गए, जिनका साइकोलॉजी हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, पॉलिटी, इनका Paper 8 होगा, उनको जाके एग्जाम देना है। स्केड्यूल में जैसे 27 मार्च का डेट आपको लिखा है, आज मैं एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं। तो 27 तारीख को जाके जिनका जिनका ये ऑनर्स पेपर होगा उनको ये एग्जाम देना है। सिर्फ 27 को ही नहीं, पांचवा, छठा और सातवां तो देना मैंडेटरी सबके लिए है, लेकिन आठवां पेपर इन सभी को देना पड़ेगा, इनको छोड़ के, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी वाले को छोड़ के। मैं बहुत ही क्लियरली आपको साफ साफ शब्दों में समझा रहा हूं, बार बार एक ही पॉइंट को, ताकि किसी के मन में कोई भी डाउट ना रहे, ठीक है। उसके बाद एक पॉइंट यहां पर आ रहा है, होप उम्मीद करता हूं कि ये दो पॉइंट आपको क्लियर होगा। अब कहीं आप पे जाके आपको पूछने का कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि दूसरे जगह आप पूछोगे कोई आपको इतना क्लियरली जल्दी नहीं बता पाता है, थोड़ा कंफ्यूजन आपके मन में फिर भी बना रहेगा। और यहां से मैंने आपको क्लियर, मान लो क्लियरली मैंने आपको हर एक पॉइंट बता दिया, तो मुझे नहीं लगता कि कोई डाउट आपके मन में रहेगा। अब OMR sheet पर हम लोग बात करते हैं। देखिए आपको स्क्रीन पर OMR sheet दिख रहा होगा, तो OMR sheet में आपको roll number, date of examination, ये सब आप बड़ा ध्यान से भरोगे। मान लो आप कॉपी बहुत अच्छा लिख देते हो, अगर आपने इसमें कुछ मिस्टेक कर दिया तो रिजल्ट आपका पेंडिंग चला जाएगा, ठीक है। बिहार बोर्ड वाला पूरा सिस्टम अभी यूनिवर्सिटी में लागू नहीं हुआ है, जो मान लो अगर आपका कुछ मिस्टेक हो भी जाता है नॉर्मली तो पेंडिंग में नहीं जाता है। मेनली ध्यान रखना है आपको roll number, answer IDR number जो 12 डिजिट का होगा, रोल नंबर भी, उसके बाद आपका registration number, college code, centre code, ये सब roll number, answer IDR number, registration number, ये तीन आपका बिल्कुल सही होना चाहिए। आप जो OMR को फिल करोगे, OMR को रंगोगे, उसमें भी ध्यान रखना कि कोई गलती नहीं करना है। ब्लैक या ब्लू प्लेन पेन का आप यूज करोगे, दोनों में से कोई एक पेन का यूज कर सकते हो। एग्जाम पेपर में भी दोनों पेन यूज कर सकते हो। इंपॉर्टेंट पॉइंट देने के लिए हम लोग ब्लैक पेन का यूज करते हैं, अदरवाइज ब्लू पेन, ठीक है। तो roll number, AIN, registration number, date of exam. और हाँ, एक बात और ध्यान रखना कि अटेंडेंस सीट जो वहां पर आप मिलेगा, अटेंडेंस आप जरूर बना लेना। अटेंडेंस नहीं बनाओगे फिर रिजल्ट पेंडिंग जाएगा। और नीचे में आपको अपना साइन कर देना है और सिटिंग भी भर देना कि किस सिटिंग में आपका एग्जामिनेशन होने वाला। तो आपने पार्ट वन पार्ट टू में तो ये सब काम किया ही होगा, फिर भी मैंने एक बार बता दिया। और एक बात और आप ध्यान रखोगे कि कॉपी पर आप देखोगे, अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि आपका जो OMR sheet मिलेगा कॉपी पर, जिसमें आप रोल नंबर वगैरह भरोगे, उसमें आप ध्यान दोगे कि बाएं साइड में देखो तीन सेक्शन बना हुआ रहता है, ध्यान देना। इधर आपका स्टूडेंट पर्सनल इंफॉर्मेशन होता है राइट साइड में, ये आपको पता होगा। ये बीच वाले पार्ट में जो है सो कहने का मतलब ये ये पार्ट जो है आपका एग्जाम देने के बाद जब कॉपी इवैल्यूएशन के लिए जाता है तो ये पार्ट फाड़ के हटा लिया जाता है और यहाँ पे किया जाता है कोडिंग। आप बोलोगे कि आपने तो रोल नंबर रोल कोड भर के आए हो तो कैसे पता चलेगा कि ये इस पर्टिकुलर स्टूडेंट का कॉपी है? तो यहाँ पे कोडिंग किया जाता है, जिसको बाद में मिला लिया जाता है तो पता चल जाता है कि उसी का कॉपी है, जिस भी छात्र का हो। और कॉपी इवैल्यूएटर को ये नहीं पता है कि ये कॉपी किसका है, ये लड़का का है या किसी लड़की का है, या कौन से कास्ट का लड़का है या कौन से कास्ट की लड़की है, उसको कुछ नहीं पता है, इसको गुप्त रखा जाता है। तो लेफ्ट साइड में आपको देखोगे, आप देखोगे कॉपी पर ध्यान से कि name of exam left side में भी लिखा हुआ रहता है, डेट वगैरह। तो लेफ्ट साइड में कुछ नहीं करना है आपको, क्योंकि स्टूडेंट का पर्सनल इंफॉर्मेशन सिर्फ राइट साइड में होगा। मैं इसलिए ये बात बोल रहा हूं क्योंकि बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो लोग लेफ्ट साइड में भी भर देते हैं, तो उसमें नहीं भरना है, ये गलत है, क्योंकि स्टूडेंट के बारे में तो राइट साइड में दिया हुआ है, तो आप क्यों इसको छेड़ोगे। और ना ही ये बीच वाले पार्ट को टच करना है, जो कुछ करना है इस दाएं वाले साइड में। यहां पे जो मार्किंग होता है, आपने मेरा कॉपी देखा होगा, उसमें आपने देखा होगा बाएं साइड आपका एग्जामिनर मार्किंग करता है। जैसे आपका मान लो पहले क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन का ए सॉल्व कर रहे हो आप, इसमें आपको मान लो 16 Marks मिला, तो यहाँ पे ये एग्जामिनर 16 करके टोटल करेगा यहाँ पर, और ओवरऑल मान लो चौंसठ आपका हुआ तो चौंसठ ऐड करके फिर नीचे में वो सिग्नेचर करेगा। तो ये बाएं वाले साइड एग्जामिनर का काम होता है, और बीचला वाला भी लगभग ऑफिस रिलेटेड है, वहां पे लिखा हुआ रहता है फॉर ऑफिस पर्पस ओनली, और राइट साइड आपके लिए है। तो roll number, registration number, signature, answer IDR number, ये सब आप केयरफुली भरोगे जैसा मैंने आपको बता दिया। और OMR sheet भी मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए स्क्रीन पर दिखा दिया। बाकी Paper 8 का जो डॉट था वो भी मन में क्लियर होना चाहिए। उसके बाद एक पेपर कितने Marks का होता है, 100 Marks का सभी का होगा। क्लियर है ये पॉइंट? उम्मीद कर रहा हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल के साथ आप जुड़ जाइए ताकि आगे जो भी वीडियो अपलोड हो उसका आपको नोटिफिकेशन मिल सके। आपके सब्सक्राइब कर देने से हमें प्रेरणा मिलता है कि आगे मैं और वीडियो अपलोड करूं। आप लोग का और किसी पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर अगर कमेंट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। आपका जो कमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग जैसे जैसे मुझे समय मिलेगा मैं वीडियो अपलोड करने का पूरा प्रयास करूंगा। तो इसी तरह के कंटेंट के साथ हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में। Till then take care of your health. बहुत बहुत धन्यवाद।